अगली खबर में बात करते हैं इंदौर की, जहां सीएम राइज स्कूल को लेकर कांग्रेस ने सरकार पर वॉल पेंट घोटाले का आरोप लगाया। कांग्रेस नेताओं ने कहा, तीन महीने में दूसरी बार स्कूल की बिल्डिंग की पुताई की जा रही है। मार्च महीने में इंदौर जिले के छह स्कूलों को सीएम राइज स्कूल घोषित किया था। इनमें मालव कन्या, अहिल्याश्रम, महाराजा शिवाजीराव, महू और सानवेर से सरकारी स्कूलों के नाम शामिल हैं। इन स्कूलों में सीबीएसई स्कूलों की तरह सुविधा दी जाना है। शहर कांग्रेस प्रवक्ता विवेक खंडेलवाल ने आरोप लगाते हुए कहा कि महाराजा शिवाजी राव स्कूल में तीन महीने पहले पूरे स्कूल की पुताई कराई गई थी। पीडब्ल्यूडी द्वारा इसका ठेका 11 लाख रुपए में दिया गया था। अब तीन महीने बाद फिर स्कूल की पुताई सीएम राइज के नाम पर करवाई जा रही है और कहा जा रहा है ये रंगाई पुताई सब भोपाल के आदेश से हो रही है। उन्होंने आरोप लगाते हुए कहा कि इंदौर के सानवेर देपालपुर में स्कूलों में शिक्षक नहीं है। सीएम राइज में स्कूल बसें, वाईफाई, कैंटीन, लैब सहित कई सुविधाएं यहां पढ़ने वाले बच्चों को मिलना है, मगर शुरुआत में ही घोटाले शुरू हो गए हैं। उनका आरोप है कि इंदौर में सरकारी स्कूलों में स्टूडेंट नहीं है। महाराजा शिवाजी राव स्कूल में जहां पहले चार से पाँच हज़ार स्टूडेंट पढ़ाई करते थे, लेकिन अब यहां चार सौ स्टूडेंट ही पढ़ाई कर रहे हैं। चुनाव आते ही सरकार के नए शगुफे लेकर आई है। उनका आरोप है कि सरकार द्वारा इंदौर सहित पूरे प्रदेश में करोड़ों का घोटाला किया जाएगा। 2500 करोड़ रुपए में सिर्फ बहत्तर स्कूल बनाने की घोषणा की है। कांग्रेस द्वारा इस पुताई घोटाले के विरोध में इंदौर सीएम राइज स्कूल के समन्वयक नरेंद्र जैन का घेराव किया जाएगा और घोटाला सीएम राइज स्कूल के बोर्ड लगाए जाएंगे। वहीं इस मामले में नरेंद्र जैन का कहना है कि सीएम राइज स्कूल की बिल्डिंग का कलर कोड अलग है, इसलिए वह कलर कोड करवाया जा रहा है।
ये महाराजा शिवाजी राव स्कूल के अंदर तीन महीने पहले पीडब्ल्यूडी के माध्यम से पुताई करवाई गई थी, जिसका व्यय आया था ग्यारह लाख रुपए। तीन महीने में ऐसा क्या हो गया कि उन्होंने फिर यहाँ पे पुताई करवाने का काम शुरू कर दिया सीएम राइज के नाम से।